Hey friends, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ creamy broccoli almond soup की रेसिपी, जो कि बहुत ही हेल्दी है, साथ साथ बहुत ही क्विक एंड इजी रेसिपी है। तो आइए जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आलमंड्स को सोक करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिए है वन फोर्थ कप आलमंड्स और ये मैंने लिया है थोड़ा सा वार्म वाटर। और अब हम इसे साइड में रख देंगे और ब्रोकली को कट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे ली है फाइव हंड्रेड ग्राम जितनी ब्रोकली और इसे हम रफली चॉप कर लेंगे। ब्रोकली को मैंने कट कर लिया है और अब हम इसे वॉश कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे हम एक पैन लेंगे और उसके अंदर हम डाल देंगे टू टेबलस्पून ऑलिव ऑयल। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप कोई भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल हल्का गर्म होते ही हम इसमें ऐड करेंगे चार से पाँच लहसुन की कली, जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी प्याज और इसे हम गोल्डन होने तक सौते करेंगे। तो करीबन तीन मिनट के बाद ये आप देख सकते हैं कि अनियन अच्छे से गोल्डन हो चुकी है। और अब जो हमने ब्रोकली वॉश करके रखी थी वो हम इसमें ऐड कर लेंगे। इसे मिक्स करेंगे अच्छे से और इसे दो मिनट तक सौते करेंगे। और दो मिनट के बाद यहाँ पे हम ऐड करेंगे करीबन दो कप जितना पानी। इसे मिला लेंगे और इसे ढक कर हाई फ्लेम पर पाँच मिनट तक कुक होने देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं और ये आप देख सकते हैं कि ब्रोकली अच्छे से कुक हो चुकी है। यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और जब तक ब्रोकली ठंडी हो रही है तब तक हमने जो आलमंड सोक करके रखी थी उसके हम स्किन निकाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने आलमंड्स की स्किन निकाल ली है और अब हम एक मिक्सी जार लेंगे और उसके अंदर जो ब्रोकली हमने कुक करके रखी थी वो हम इसमें ऐड कर लेंगे। और साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे आलमंड्स और अब हम इसकी फ़ाइन पेस्ट रेडी करेंगे। पेस्ट हमारी बनकर रेडी है और ये आप देख सकते हैं कि बहुत ही स्मूथ और क्रीमी बनी है। बिल्कुल ऐसा ही टेक्सचर चाहिए हमें। अब हम सेम पैन में ये पेस्ट को निकाल लेंगे और गैस की फ्लेम को हम ऑन करेंगे और साथ ही में हम यहाँ पर ऐड करेंगे तीन से चार कप जितना पानी। आप चाहे तो यहाँ पे दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर हाफ दूध और हाफ पानी भी ऐड कर सकते हैं। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार या फिर एक चम्मच नमक। गैस की फ्लेम को हम हाई करेंगे और इसे दो से तीन बॉयल आने तक कुक करेंगे। करीबन दो मिनट के बाद ये आप देख सकते हैं कि ये अच्छे से बॉईल हो चुका है। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, वन फोर्थ कप लेंगे हम क्रीम। यहाँ पे आप दूध के ऊपर की मलाई या फिर रेडीमेड क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे मिला लेंगे और आधे मिनट तक हम इसे कुक करेंगे।
तो ये आप देख सकते हैं कि बहुत ही क्रीमी और बहुत ही स्मूथ टेक्सचर के साथ ब्रोकली सूप बनकर हमारा बिल्कुल रेडी है। और यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और सूप को गर्मा गर्म सर्व करेंगे। और सर्विंग के टाइम हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक चम्मच क्रीम, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर और साथ ही में हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़े से चॉप बादाम। तो तैयार है हमारा broccoli almond soup. आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। फिर से एक नई रेसिपी के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए take care, bye bye and happy cooking.